Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy learning app download करिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके या iOS app store पे जाके, एंड then आपको लेना होगा हमारा neet UG का पेड Subscription हमारे सारे फीचर्स अवेल करने के लिए। इसके लिए कई ऑप्शंस अवेलेबल है हमारे पास, 1, 3, 6, 12, 24। सिंस neet UG का सिलेबस काफ़ी वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए 1 साल या 2 साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर होता है एंड मोस्ट रिकमेंडेड भी। और आप देखेंगे कि 1 साल के पैकेज में सिर्फ आप 6,000 और ऐड करते हो तो आपको मिलता है 2 साल का package. On top of that मेरा रेफरल कोड LUV10 अपनी स्क्रीन पे नीचे आप देखिए, ये यूज़ करके आप पा सकते हैं एक्स्ट्रा 10% का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस हैं। मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तवा है, मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूँ। आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो आज हम बात करेंगे electron transport की, जो लाइट रिएक्शन का ही पार्ट है। तो लाइट रिएक्शन में लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि दो तरीके के फोटो सिस्टम होते हैं, एक होता है फोटो सिस्टम 2 PS2, एक होता है PS1। ठीक है, फिर से मैं रिपीट करूंगा कि ये ऑर्डर ऑफ डिस्कवरी के बेसिस पे है। ठीक, electron transport में या फिर लाइट रिएक्शन में पहले कौन आता है बाद में कौन आता है, इस बेसिस पे नहीं। पहले आता है PS2, बाद में आता है PS1। ठीक है, PS2 क्यों, PS2 किस लिए जाना जाता है? 680 नैनोमीटर्स की लाइट एब्जॉर्ब करता है। ठीक, इसके अंदर का स्ट्रक्चर हमने देखा कि एंटीना कॉम्प्लेक्स होते हैं, लाइट और रिएक्शन सेंटर होता है। ठीक है, वो सब बात हम डिस्कस कर चुके हैं। अब हम इसको सिर्फ क्या कंसिडर करेंगे, एक लाइट ट्रैपिंग। ठीक, एक लाइट ट्रैपिंग कॉम्प्लेक्स है जिसमें लाइट ट्रैप होने के बाद इलेक्ट्रॉन रिलीज होता है और कहीं और चला जाएगा। तो ये खुद ऑक्सीडाइज हो रहा है एंड किसी चीज को रिड्यूस कर रहा है, क्योंकि ऑक्सीडेशन is removal या loss of electrons and reduction is gain या एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक, तो ये बेसिक बातें दिमाग में याद रखना, तभी आगे की चीजें क्लियर होंगी। ठीक, चलो बढ़ते हैं फिर। अब इस डायग्राम को मैं थोड़ी सी देर में समझाता हूं। देखो, सबसे पहला स्टार्ट यहां से करना है, तो ध्यान रखना यहां से स्टार्टिंग पॉइंट है, तभी आगे समझ में आएगा। तो देखो स्टार्टिंग पॉइंट ये है, तो पहला फोटो सिस्टम कौन सा आ रहा है, 2 आ रहा है। फिर कौन सा आ रहा है फोटो सिस्टम 1 आ रहा है। ठीक, ये चीज अभी दिमाग में रखो, हम आएंगे इस फिगर पे दोबारा। तो ये बातें तो हम कर चुके हैं कि फोटो सिस्टम 2 में the reaction centre are chlorophyll A, सबको पता है, एंड कौन से एब्जॉर्ब करता है ये 680 नैनोमीटर, जो कि रेड लाइट में आता है। ठीक है, and it causes the electrons to become excited and jump into an orbit farther from atomic nucleus. ठीक, अब जरा हम इधर देख लेते हैं, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स किसका है ये? ये PS2 का है।
इसमें देखो ये लाइट आ रही है, लाइट आई, क्या किया इसने, यहाँ इलेक्ट्रॉन्स, इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, इसमें इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना, इन इलेक्ट्रॉन्स को इसमें से निकालती है। अभी देखो इलेक्ट्रॉन ट्रैवल कर रहा है और एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर प्रेजेंट होता है, तो क्या हुआ, इसका ऑक्सीडेशन हुआ और यहाँ इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट हो गया, तो ये रिडक्शन हुआ और ये ऑक्सीडेशन हुआ। देखा, पूरा का पूरा खेल ऑक्सीडेशन रिडक्शन का ही है। फिर क्या होता है कि ये इलेक्ट्रॉन आगे क्या होगा, ये अब आगे किसी और को दे देगा। अभी ये ऑक्सीडाइज स्टेट में है, देखो यहां से इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ है, तो ये ध्यान रखना अभी ये ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन के लॉस में है, अभी इसका इलेक्ट्रॉन की भरपाई नहीं हुई। कैसे होगी वो भी हम जानेंगे, वो भी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक। तो अभी ये ध्यान रखो कि ये ऑक्सीडाइज हुआ, इससे इलेक्ट्रॉन खो गया, इलेक्ट्रॉन खो गया, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, उन्होंने, ये फोटोसिस्टम 2 की बात हो रही है। फिर बीच में पूरा एक electron transport system होता है। क्या कहानी है, कहानी वही होती है, एक चीज बीच में मान लो ABCD, मान लो ABCD है 5 4 तरीके के, क्या होगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर से मान लो इसके पास आया तो ये रिड्यूस हुआ, ठीक है, फिर ये इलेक्ट्रॉन इसको देगा, फिर ये इलेक्ट्रॉन इसको देगा, फिर ये, तो ये ऑक्सीडाइज हुआ, फिर ये रिड्यूस हुआ, ये जब इसको दे देगा तो ये ऑक्सीडाइज हुआ, ये रिड्यूस हुआ, ठीक है। बीच की कहानी ये तुमने देख ली। तो अब बीच में एक साइटोक्रोम, याद रखना साइटोक्रोम, इसका कॉम्प्लेक्स प्रेजेंट होता है electron transport chain में भी, ठीक है। ये मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं बेसिकली जो हेल्प करते हैं इसमें, ये मैंने बता दिया एक्स्ट्रा पॉइंट आपको। तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होते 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 कहां पहुंच गया, light harvesting complex of photosystem 2, sorry 1, photosystem 2 तो ये हो गया, फोटोसिस्टम 1, ठीक है। अब वही कहानी आगे भी, ये इसको करेगा एक्साइट, ठीक, लेकिन क्या होता है ये अब ध्यान देना, अभी यहां पे पॉज कर दो, ठीक है। अब तुमने देखा लाइट यहां पे भी पड़ रही है, ठीक है, तो क्या होगा, इमेजिन करो जो चीज यहां हो रही थी, यहां से भी इलेक्ट्रॉन निकलेगा, क्योंकि लाइट यहां पे भी पड़ रही है और लाइट यहां पे भी पड़ रही है, यहां से इलेक्ट्रॉन निकला, ठीक, वही कहानी आगे यहां भी कंटिन्यू होगी, तो ये भी ऑक्सीडाइज स्टेट में है, लेकिन इसकी जो ऑक्सीडाइज स्टेट है, जो यहां से इलेक्ट्रॉन आ रहा था वो इसको यहां, ये भी तो इलेक्ट्रॉन आ रहा है ना, तो यहां से जो इलेक्ट्रॉन लॉस हुआ वो PS2 वाला इलेक्ट्रॉन भर देगा इसको, तो ये वापस ग्राउंड स्टेट में आ जाएगा, ठीक है, वापस नॉर्मल स्टेट में आ जाएगा। लेकिन अभी भी खाली कौन पड़ा है, ये, क्योंकि यहां से तो इलेक्ट्रॉन आगे निकला, इसको इसने भर दिया, ये भी एक इलेक्ट्रॉन दिया था जो फाइनली जा रहा है, ठीक। तो ये बेसिक है, अभी दिमाग में ध्यान रखना, आगे हम और देखेंगे। तो ये मैंने बता दिया साइटोक्रोम्स, ये कहानी अब आपको पता हो गई। अब बात आती है कि पूरा का पूरा जो रिएक्शन है या ऑक्सीडेशन है रिडॉक्स पोटेंशियल के बेसिस पे होता है, ये आपकी केमिस्ट्री का पार्ट है, इसलिए यहाँ डिस्कस नहीं करूंगा। हाँ, बस ये ध्यान रखना कि कौन ऑक्सीडाइज हो रहा है, कौन रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले अब एक पॉइंट देखो कि electrons are not used up, यहां से जा रहे हैं, ठीक है, आगे बढ़ा आगे बढ़ा, अब देखो इलेक्ट्रॉन फाइनली कहीं लूज नहीं हुआ है। कहाँ चला गया था? PS1 पे आ गया था ना, अभी मैंने बताया PS1 अपना चालू रखा है कार्यक्रम, ठीक है, अपना इलेक्ट्रॉन देगा, लेकिन खुद LHC complex, शुरुआत LHC से ही हो रही थी लाइट हार्वेस्टिंग, ये लाइट अब्जॉर्ब करके एक इलेक्ट्रॉन दे दिया, लेकिन अभी तो ये खाली है ना, तो ये जो फोटोसिस्टम 2 से इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते होते आया वो इसके खालीपन को भर देगा, ठीक है। तो फाइनली देखा तुमने इलेक्ट्रॉन कहीं लॉस नहीं हुआ, यहां ट्रांसमिट हो गया फोटोसिस्टम 2 में, और ये वाला जो है ये कार्यक्रम आगे इलेक्ट्रॉन अब आगे बढ़ रहा है, क्या करेगा हम उसको देखते हैं। तो अभी आपने क्या देखा, फ्री इलेक्ट्रॉन कहाँ आया, ये PS1 में फ्री इलेक्ट्रॉन अब घूम रहे हैं, PS2 वाला जो था उसने PS1 की कमी पूरी कर दी, ठीक। अच्छा, तो यही चीज मैंने आपको बताई कि 700 नैनोमीटर PS1 जो है वो 700 नैनोमीटर पे आता है और ये 680 पे आता है, ठीक। तो 680 वाली लाइट इसको कर देगी, सनलाइट में तो सब कुछ प्रेजेंट होता है, 680 भी 700 भी, तो दोनों एक्साइट होंगे, ठीक। I hope कि अब बेसिक एक समझ में आ गया होगा। और ये याद रखना, देखो इसमें अब एक इसको देखो, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स से इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट में गया, फिर ये वाला रिएक्शन electron transport system जो आया, ये हम लिख लेते हैं, अगर PS1 लिख लो, ठीक है, 2 सॉरी PS2 से इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर आया, फिर ये जो electron transport system है यहाँ से करता करता फाइनली कहाँ पहुँचा, PS1 पे पहुँचा, और PS1 से भी कहीं आगे जो जाना है, तो ये देखो Z shape बन रहा है ना, ये एक Z shape बन गया ना, इधर भी देखो ये Z shape बन रहा है, इसीलिए हम इसको Z scheme भी बोलते हैं। जल्दी से फिर मैं आगे दिखाता हूँ। तो एक चीज़ ध्यान रखना, अब ये जो इलेक्ट्रॉन है, यही वाला इलेक्ट्रॉन है ना जो फ्री है, आगे बढ़ते बढ़ते ये फाइनली ये करता है NADP से NADPH बना देगा। क्या रोल है इसका हम आगे पढ़ेंगे फॉस्फोराइलेशन में, ठीक। अभी इतना ध्यान रखना कि फाइनली इलेक्ट्रॉन ने क्या किया, घूम फिर के अल्टीमेट जो रिजल्ट हमको दे रहा है NADP plus से NADPH बना दे रहा है। इतना दिमाग में रखना, लाइट रिएक्शन से ये मिल रहा है, ठीक है। तो ये पॉइंट तो आपको क्लियर हो गया, NADP से NADPH बन जाएगा, ठीक, रिडक्शन प्रोसेस से, ठीक, क्योंकि ऐड हो रहा है ना इलेक्ट्रॉन। अच्छा, अब बात आती है ये Z scheme की बात मैंने आपको बता दी थी, कहां से शुरू हो रहा है ये, फिर से आपने देखा था ये शुरू हो रहा है PS2 से, ऊपर गया इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास आया, electron transport system, अब PS1, और फाइनली क्या करेगा ये NADH बना देता है, ठीक। तो देखो Z shape में आ जाता है ये, इसीलिए इसको Z scheme कहा जाता है, ठीक। अब इलेक्ट्रॉन्स फोटोसिस्टम 2, ध्यान रखना फोटोसिस्टम 2 अभी भी खाली था, तो क्या होता है कि पानी जो होता है, अब देखो जल्दी से मैं एक पीछे दिखाता हूं, ये देखो पानी है, पानी स्प्लिट हो रहा है, है ना, पानी स्प्लिट होगा तो कुछ इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, ठीक। ये इलेक्ट्रॉन्स फोटोसिस्टम 2 की कमी को भरते हैं, ठीक। तो ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक। स्प्लिटिंग ऑफ वाटर, और स्प्लिटिंग ऑफ वाटर से ही ऑक्सीजन भी रिलीज हो रहा है, ठीक। तो ये पार्ट याद आ गया अब आपको कहाँ से हुआ और कैसे कैसे आ जा रहा है, ये सब बाकी पॉइंट्स मैंने सब समझा दिए हैं। तो I hope कि आपको एक बेसिक आइडिया लग गया हो क्या कैसे हो रहा है। ये देखो स्प्लिटिंग ऑफ वाटर का रिएक्शन समझ में आ गया तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड LUV10 code use करके अनअकैडमी से जुड़ो। मुझसे पर्सनली जुड़ना है तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। Thank you, मिलते हैं अगले लेक्चर में।